हेलो एवरीबॉडी दोस्तों, Haryana Police की भर्ती पर कोर्ट केस हो गया है, एक नया केस हुआ है। क्यों हुआ है कोर्ट केस, सुनवाई कब है, क्या केस नम्बर है, यदि आप जानना चाहते हैं पूरी अपडेट को तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और हमारे चैनल पर जिसका नाम है Knowledge Tv desi taau। कैसे हो आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर होती है। तो आप चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। तो दोस्तों, Haryana Police की भर्ती पर केस क्यों हुआ है इसकी वजह आपको बता देते हैं। तो आप सभी को पता होगा इस भर्ती में अनाथ होने के नंबर दिए जा रहे हैं। फार्म भरते समय क्या मांगा था, ऑर्फन, ठीक है। और बाद में कहीं ना कहीं ये बता दिया गया कि जिनके माता और पिता दोनों एक्सपायर हो उन्हीं को नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। अब कैंडिडेट ने ये कर दिया, केस इस बात पे कर दिया कि आपने ये बात क्लियर नहीं की कि जिसके सिर्फ पिता एक्सपायर हैं उनको नंबर मिलेंगे या जिनके दोनों एक्सपायर हैं उनको नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो जिन बच्चों के केवल फादरलेस थे, यानी कि जिनका केवल फादर एक्सपायर थे, उन्होंने ये केस किया है कि उन्हें भी नंबर मिलने चाहिए, ठीक है। तो इसी बात पे कई बच्चों ने इकट्ठे होकर केस कर दिया है। तो केस नम्बर आपको दिखा देता हूं मैं आपको, आपको मैं पंजाब haryana की जो कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पे लेके चलता हूं। तो यहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि कोर्ट नंबर 22 में आज की सुनवाई है दोस्तों। आज 21 फरवरी है, तो आज की सुनवाई है यहाँ पे। और 221 नंबर हमारा केस नम्बर यहाँ पे चल रहा है, 221 सीरियल नंबर है इस कोर्ट में आज की सुनवाई का, Haryana Police की भर्ती पे जो केस हुआ है। नीचे चलते हैं हम यहाँ पे 221 नंबर पे। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये हमारा केस नम्बर है दोस्तों, सी डब्ल्यू पी छियालीस बावन दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। युद्धवीर एंड अदर ने केस किया है state of Haryana and another के प्रति। तो इस पर एक बार क्लिक कर देते हैं हम, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, 21 फरवरी को सुनवाई थी, अर्जेंट में सुनवाई थी और इसने केस किया है। भिवानी के साथी हैं जिन्होंने, मतलब जो भी कैंडिडेट हैं भिवानी के हैं जिन्होंने केस किया है, और रविंदर सिंह ढुल ने इस केस को एडवोकेट किया है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट डेट अभी अवेलेबल नहीं हुई है, 3 बजे आपकी हियरिंग होगी दोबारा से। एक बार नंबर आ चुका है लेकिन उस टाइम पे सुनवाई नहीं हुई और 3 पीएम का टाइम दे दिया गया है, ठीक है। 3 बजे सुनवाई होगी आज दोबारा से। तो इसका क्या स्टेटस रहेगा, क्या रिजल्ट आएगा, आपको नेक्स्ट वीडियो जब भी सुनवाई होती ही आपको पता, अम, पता चलेगी, अपडेट आ जाएगी, तो आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बस यही अपडेट आपके साथ SHARE करनी थी कि आज क्या फैसला आता है इस bhrti का भी कुछ नेगेटिव पॉजिटिव में हमारा जो रिस्पॉन्स है वो जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों बस यही अपडेट आपके साथ SHARE करनी थी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को LIKE कर दीजिएगा। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। BHGWAAN KRE आप सभी का दिन शुभ रहे।